Hello everyone, welcome to my channel, your channel Puneet sir ki pathshala। और आज लेके आ गया हूं class 8 mathematics chapter number 6 square and square root की exercise 6.4 का क्वेश्चन नंबर 7। तो बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो भाई साहब क्वेश्चन नंबर 7 एक बहुत खूबसूरत चीज के साथ आता है जिसका खूबसूरत नाम है राइट एंगल ट्रायंगल। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में, क्योंकि कुछ बच्चों ने कमेंट भी किया था कि सर हाइपोटेन्यूज क्या होती है, परपेंडिकुलर क्या होता है, बेस क्या होता है, क्या है क्या ये। तो मेरे प्यारे बच्चों, ट्रायंगल बहुत सारे प्रकार के होते हैं, त्रिभुज बहुत सारे प्रकार के होते हैं। और ट्रायंगल की खूबसूरती ये है, इस ट्रायंगल की खूबसूरती ये है कि इसका अगर एक एंगल, कितना, एक एंगल अगर 90 डिग्री का हो, दो नहीं हो सकते, ध्यान रखना। क्यों नहीं हो सकते कमेंट करके बताओ। दो क्यों नहीं हो सकते, दो एंगल 90 डिग्री क्यों नहीं हो सकते एक ही ट्रायंगल के अंदर, कमेंट करके बताओ, देखता हूं किस कौन बच्चा होशियार है कौन नहीं है, ठीक है। तो अगर एक एंगल 90 डिग्री का हो जाए, कोई सा भी एक एंगल 90 डिग्री का हो जाए, तो उस खूबसूरत से राइट एंगल को बोलते थे, सॉरी, उस खूबसूरत से ट्रायंगल को बोलते थे राइट, अरे सर क्या लिख रहे हो, राइट एंगल ट्रायंगल। क्या बोलते थे, राइट एंगल ट्रायंगल। अब बच्चों इस ट्रायंगल का भी एक खूबसूरत सा नाम है जिसका नाम है सर ए बी सी। अब यहां पर दे दिया है कि राइट एंगल एट बी। हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, राइट एंगल एट बी। चलो ठीक है, राइट एंगल एट बी, ये दे दिया राइट एंगल एट बी। तो बच्चों मैं बेसिक जानकारी आपको देना चाहता हूं कि एक पाइथागोरन, पाइथागोरस थ्योरम होती है, मैंने इसके पहले बताया है पाइथागोरस थ्योरम होती है। उस पाइथागोरस थ्योरम की खूबसूरती ये थी कि इन तीन साइड का एक स्पेशल रेशो था या एक स्पेशल, अ, रिलेशन था। वो रिलेशन ये था कि 90 डिग्री के सामने वाली साइड जो होगी उसको बोलते थे लॉन्गेस्ट साइड, जिसका नाम था हाइपोटेन्यूज। क्या बोलते थे? हाइपोटेन्यूज। क्या बोलते थे? हाइपोटेन्यूज। 90 डिग्री के सामने वाली साइड जो सबसे लंबी होगी, 100% लंबी होगी, उसको बोलते थे हाइपोटेन्यूज। और मेरे प्यारे बच्चों इसको बोलते थे, या तो ये बेस हो सकती थी या तो परपेंडिकुलर, हमने इसको बेस मान लिया है। और ये होती थी परपेंडिकुलर। क्या होती थी? परपेंडिकुलर। किसकी आवाज आ रही है? ठीक है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, थोड़ा डिस्टर्बेंस होता रहता है। अब इनका एक बहुत प्यारा सा रिलेशनशिप था, <coughs> एक्सक्यूज मी, वो रिलेशनशिप क्या था कि ये हाइपोटेन्यूज का जो square होगा, जो इसका square होगा, हाइपोटेन्यूज इंटू हाइपोटेन्यूज, वो किस किस के बराबर होगा? परपेंडिकुलर का square प्लस बेस के square के बराबर। क्या होगा? परपेंडिकुलर का square और बेस के square के सम के बराबर होगा। बस यही कंडीशन हमको याद रखनी है और इसी को बोलते थे पाइथागोरस थ्योरम। क्या बोलते थे? पाइथागोरस थ्योरम। अब पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, पहला क्वेश्चन दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर है कि राइट एंगल एट बी है, राइट एंगल एट बी है। उनने कहा सर ए बी की जो वैल्यू है, ए बी की जो वैल्यू है 6 सेंटीमीटर है और बी सी की जो वैल्यू है वो 8 सेंटीमीटर है। तो ए बी की कितनी दे रखी है?
सर 6 है ना सर, सर सर 8 क्यों लिख रहे हो सर, 6 है। और बीसी की वैल्यू कितनी है, 8 सेंटीमीटर। अब बच्चों उनने बोल दिया एसी फाइंड आउट करो, एसी फाइंड आउट करो, तो हम एसी निकाल लेंगे। कैसे, इसका, इसका इस्तेमाल करके। अब बताओ हाइपोटेनस, इस ट्राइंगल में हाइपोटेनस क्या है, एसी। तो एसी का square equal to A B का square प्लस बीसी का square. एसी की वैल्यू नहीं पता sir, AC square is equal to AB की वैल्यू, एबी, एबी, एबी की वैल्यू 6, 6 का square 36, 6 6 36 प्लस बेस की वैल्यू 8, 8 का square 64। AC square equal to 36 plus 64 हो जाएगा 10 प्लस 10, सॉरी 10 इंटू 10 100, कितना हो जाएगा। अब वो मेरे दिमाग में क्या है, इसका square root निकलने लग गया था, सॉरी हाँ सॉरी। ये दोनों को प्लस करने पे कितना आएगा, 100। ओए इधर आओ सब लोग इधर आओ। अब एसी का square हटेगा तो क्या लगता है रूट, या मैंने क्या बताया था इस, इसके पहले वाले लेक्चर में क्या बताया था, क्वेश्चन नंबर 6 में बताया था कि अगर आपको दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दी तो दोनों तरफ square root भी कर सकते हो। अब ये इक्वेशन इसके बराबर थी तो हमने कर दिया रूट, दोनों तरफ रूट ले लिया, root taking root to both side, तो square से ये रूट कैंसिल, बचा कितना एसी, और इसको हम हम लिख सकते हैं टेन इंटू टेन, तो एक पेयर बाहर, इंडेक्स की वैल्यू 2 है जो कुछ नहीं लिखा तो, तो एसी की वैल्यू कितनी हो गई मेरे प्यारे बच्चों, सर 10 सेंटीमीटर, यानी हाइपोटेनस की वैल्यू कितनी हो गई 10 सेंटीमीटर। समझ में आया, समझ में आया, समझ में आया? एक बार और तो नहीं, कुछ नहीं करना है। हाइपोटेनस का square इक्वल टू परपेंडिकुलर का square प्लस बेस का square, इसके अगले वाले क्वेश्चन में भी यही है। एक स्पेशल ट्राइंगल होता है, बोलते हैं राइट एंगल ट्राइंगल होता है, इसका नाम बहुत अच्छा है राइट एंगल ट्राइंगल, क्योंकि इसमें एक ही राइट एंगल होता है, दो क्यों नहीं हो सकते, कमेंट करके अभी बता देना। और जो हाइपोटेनस जो होता है वो सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है जो कि 90 डिग्री के सामने होती है। एसी का square, ए बी का square, बीसी का square, इन तीनों का एक रिलेशन होता है, जो कि ये रिलेशन यहाँ पर दिया, उसी रिलेशन का इस्तेमाल यहाँ किया। इस इक्वेशन को कहा जाता है पाइथागोरस थ्योरम। क्लियर? बहुत बढ़िया। अगला सवाल, इसको छाप लो दिमाग में भी और कॉपी में भी। शानदार, एक नंबर, मजा आ गया सर। नेक्स्ट सवाल है क्वेश्चन नंबर बी, क्वेश्चन 7 में ही क्वेश्चन नंबर बी है। अब क्या दिया हुआ है सर, एसी दिया हुआ है 13 सेंटीमीटर और बीसी दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर। आपसे पूछ लिया है ए बी निकाल दो, भाई रिलेशन वही है, एसी का square is equal to A B का square प्लस बीसी का square. बहुत खूबसूरत, शानदार। एसी का square 13, 13 का square 169, याद नहीं हो तो 13 इंटू 13 करके देख लेना। Is equal to A B की square की वैल्यू हमको फाइंड आउट करनी है, बीसी की square 25, अरे फाइव फाइव था twenty five, five twenty five इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस का 169 minus twenty five is equal to A B square, और A B square is equal to 144। 169 में से जब 25 माइनस होगा तो कितना होगा, 144। और यही खूबसूरती समझ में आएगी कि A B is equal to under root of 144। अब मैं आपको बार बार taking square root to both side नहीं बोल रहा हूं, तो इट इज ऑलरेडी अंडरस्टूड कि यहां पर आपको यही करना है। तो आप square हटाओगे तो रूट भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
A B is equal to, अब 144 किसका square root होता है आपको पता ही है, 12 इंटू ट्वेल्व, नहीं समझ में आ रहा तो इसके पहले long division method, prime factorisation method, बहुत सारे मेथड बता चुके हैं, आप बिल्कुल सॉल्व कर लो इसको। तो 12 एक पेयर बाहर तो कितना आएगा 12 सेंटीमीटर। ए बी की खूबसूरत वैल्यू हो गई 12 सेंटीमीटर। छाप लो दिमाग में भी, कॉपी में भी। तो I hope आपको ये लेक्चर समझ में आया। क्वेश्चन नंबर 7 छोटा सा लेक्चर था और समझ में आया, पसंद आया। पसंद आया तो लाइक कर दो यार, लाइक नहीं करते तुम लोग। और मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे ऐसे व्यूअर हैं जो वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब भाई कर दो यार, सब्सक्राइब कोई दिक्कत थोड़ी नहीं है, कर लो, सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबा लो ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको मिलती जाए कि मैं कब लाइव आने वाला हूँ। जो मुझसे लाइव पढ़ना चाहता है, 8th में नहीं, नाइन्थ में, नाइन्थ में नहीं, टेंथ में, कमेंट करते आओ कि कौन सी लाइव क्लास लगानी है। अब मैं लाइव का पूरा सेटअप कर रहा हूँ और लाइव, लाइव क्लास भी चलाऊंगा और वीडियो भी बनाते जाऊंगा ताकि जिसको वीडियो देखना है पर क्वेश्चन हिसाब से देखना है तो वो भी कर सकता है। चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर लिया, ठीक है, कर लो, अच्छा है, कर लो, लाल वाला बटन दबा दो, होता है, ठीक है। और तब तक के लिए बढ़ते रहो, पढ़ते रहो, सीखते रहो, देखते रहो Puneet Sir Ki Pathshala। जय हिंद।